दोस्तों, धर्म का चोगा तो बहुतों ने ओढ़ रखा है, लेकिन आँख के अंधों को सिर्फ़ हरा रंग दिखाई देता है। न जाने क्यों जो हमारे देश में एक धर्म के ठेकेदार बने फिर रहे हैं, उनसे उनकी मानसिकता को फील करने वाले सवाल पूछिए तो जुबानें सिल जाती हैं, जवाब होता नहीं है, ज़ुबान पर जवाब नहीं होता दोस्तों। इन्हें भरतपुर में सोनू शर्मा वाला मामला याद नहीं रहता, जिसने अपनी प्रेमिका को दस बार चाकू से गोद कर उसकी हत्या कर दी। इन्हें वो पूजा नाम की बुआ याद नहीं रहती, जिसने अपने ही रिश्तेदारी के दो बच्चों को मार डाला। लेकिन बदायूं हत्याकांड को कम्युनल बना दिया गया है। हालाँकि हमने पहले भी कहा था दोस्तों, पुलिस ने जिस साजिद का एनकाउंटर किया, उससे जुड़ी पूरी की पूरी जानकारी अब तक सामने नहीं आई है। मगर अब वो जानकारी धीरे धीरे करके बताया जा रहा है कि पुलिस ने दे दी है और आरोपी को मानसिक रोगी बताया है पुलिस ने अपनी सफ़ाई में। उनकी सफ़ाई में कितनी सच्चाई है? वहीं दूसरी तरफ़ एक गंभीर हत्याकांड को किस तरह से धार्मिक रंग देने का आ, इस वक्त खेल रचा जा रहा है सब कुछ इस खबर में हम आपको बताएँगे। आखिर तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। नमस्कार मेरा नाम है Jayanti Jha और आप देख रहे हैं Times Mail. दोस्तों देश में नफरतियों की जो टोली है ना अपना नफरती बोरा लेकर घूम रही है। जिसने उनकी बात मानी वो तो ठीक उसे छोड़ दिया जाएगा। जिसने नहीं मानी उसे उसी बोरे में बंद करके उसका दम घोंट दिया जाएगा। बदायूं हत्याकांड ना सिर्फ़ खौफनाक है, बल्कि बेहद घिनौना है, जिसकी हम कड़ी निंदा करते हैं। इस पूरे मामले में साजिद नाम के आरोपी को पुलिस ने एनकाउंटर में मार दिया। अब कुछ धर्म के ठेकेदार इसको लेकर इस्लाम को जिम्मेदार बता रहे हैं कि इस्लाम इसका जिम्मेदार है। दिव्य कुमार सोटी नाम का यूज़र है दोस्तों, क्या लिखता है अपने ट्वीट में सुनिए। लिखता है, बदायूं जैसी घटनाएँ होती रहेंगी, समस्या इस्लाम में है, लोकतांत्रिक संवैधानिक तंत्र ये कभी स्वीकार नहीं करेगा। जब मानोगे ही नहीं कि बीमार हो तो दवाई खाओगे ही नहीं। इस्लाम के प्रकोप से एक ही देश बचेगा, वो है चीन, क्योंकि वो इस्लाम को ही बैन कर रहा है। आप सूफी कव्वाली गा रहे हैं। अब इस पर वसीम अकरम त्यागी पेशे से पत्रकार है, लिखते हैं, इस जोकर के मुताबिक बदायूं हत्याकांड के इस्लाम के लिए इस्लाम जिम्मेदार है। अगर पैमाना यही है तो फिर इस जोकर से पूछना चाहता हूँ कि इलाहाबाद में पूजा नामी महिला ने दो बच्चों को कैसे मार डाला, उसके लिए कौन जिम्मेदार है? कठुआ स्थित मंदिर परिसर में आठ साल की मासूम बच्ची के साथ दरिंदगी के बाद हत्या के लिए आखिर कौन जिम्मेदार है? आसाराम किस जुर्म में जेल में सड़ रहा है, उसके लिए कौन जिम्मेदार है? गुरमीत सिंह किस जुर्म में जेल में है, उसके लिए कौन जिम्मेदार है? कुलदीप सेंगर किस जुर्म में जेल में है, उसके लिए कौन जिम्मेदार है? ऐसे अनगिनत उदाहरण इस जाहिल जोकर के मुँह पर चिपकाए जा सकते हैं, लेकिन क्या करें, इन जोकरों को सत्ता संरक्षण दिल्ली पुलिस और यूपी पुलिस इन जोकरों पर कार्यवाही करती नहीं है।
तो ये वसीम अकरम त्यागी ने पहले यूज़र का जवाब दिया है। दूसरा यूज़र है दोस्तों सूर्य प्रताप सिंह, जो कहने को रिटायर्ड अफसर रह चुके हैं, जो नए नए IT cell में शामिल हुए हैं। ऐसा लगता है कि उन्हीं की भाषा जो है बोलते रहते हैं अक्सर। बदायूं के निशंस हत्या के पीछे उन यूट्यूबर्स द्वारा फैलाया गया मोदी नफरत का जहर है, ऐसा ये लिखते हैं। लिखते हैं, ये लोग मोदी विरोध से टीआरपी बढ़ाने के लिए दिन रात हिंदू मुस्लिम करते हैं, देशद्रोही बातें करते हैं, मुस्लिम तुष्टिकरण को बढ़ावा देकर साजिद और जावेद जैसे दरिंदों का मनोबल बढ़ाते हैं। ऐसे लोग जहर का धंधा करने वाले एलविश यादव से कम नहीं है। ऐसे यूट्यूब चैनल्स को बंद किया जाना चाहिए। अब इस पर भी वसीम वसीम अकरम त्यागी ने जवाब दिया है दोस्तों। क्या लिखा है सुनिए। लिखते हैं, नफरत इंसान को अंधा बना देती है, दिमाग से पैदल कर देती है। अब इस सूर्य प्रताप सिंह को ही देखिए, ये नफरती कीट बदायूं की घटना को मुस्लिम तुष्टिकरण बता रहा है। अब मेरा इस जाहिल शख्स से सवाल है, आज ही इलाहाबाद में दो सगे मासूम भाइयों, पाँच वर्षीय लकी और तीन वर्षीय अभी की पीट पीट कर हत्या कर दी गई। इस हत्या को सगी बुआ पूजा ने अंजाम दिया, जो वारदात के बाद से फरार है। पूजा बच्चों की मां से खुन्नस में रहती है, रहती थी। हे नफरती कीट, बताओ इस घटना के लिए कौन सा यूट्यूबर जिम्मेदार है? बताओ पूजा नामी हत्यारण डायन हिंदू तुष्टिकरण की देन है क्या? तो एक तरफ़ जहाँ हमारे समाज के वो ठेकेदार दोस्तों जो जुर्म करने वाले का धर्म जानकर पूरे समुदाय को गाली देना शुरू कर देते हैं और गाली देना शुरू कर चुके हैं, उन्हें वो नफरत फैलाने में लगे हुए हैं। पूरी घटना का जिम्मेदार एक कौम को वो बता रहे हैं। दूसरी तरफ़ पुलिस जिसने साजिद का एनकाउंटर कर दिया, वो भी साजिद पर फायरिंग का आरोप लगाते हुए दोस्तों, वो पुलिस अपनी सफ़ाई में जो कह रही है वो किसी को नहीं पच रहा है। पुलिस का कहना है कि उसने साजिद के भाई जाबिद के से बात की, उसने साजिद को लेकर कुछ खुलासे किए हैं, लेकिन पुलिस का ये जो स्टेटमेंट है दोस्तों, कहानी कह लीजिए, थ्योरी कह लीजिए, इसको क्या क्या बताया जा रहा है ये आप सुनने के बाद पता लगाइए। पहले तो जान लीजिए कि पुलिस ने जाबिद से पूछताछ के बारे में क्या क्या बताया है। खबर कहती है दोस्तों कि एसएसपी ने जानकारी दी है कि साजिद बचपन से ही बार बार बीमार हो जाता था। बीमारी ऐसी थी कि उसके अंदर का हैवान जाग जाता था। घर वाले भी उसे जानवर बन जाने के बाद काबू नहीं कर पाते थे। इसी हैवानियत ने उसे कई बार अपनी भी जान लेने पर मजबूर कर दिया। इस पूरे मामले की जानकारी देने वाले एसएसपी आगे ये भी कहते हैं कि साजिद की तबीयत शादी के बाद और खराब होने लगी, क्योंकि उसकी पत्नी का बच्चा बार बार गर्भ में ही खत्म हो जाता था, बार बार गर्भ खराब हो जाता था, जिससे उसकी मानसिक जो बीमारी है वो बढ़ गई। साजिद के भाई जाबिद ने पुलिस को यह भी बताया दोस्तों कि साजिद का इलाज फ़िलहाल चल रहा था। जिस दिन उसने इतनी बड़ी घटना को अंजाम दिया उस दिन भी मानसिक तौर पर वो स्वस्थ नहीं था। आगे क्या कहती है पुलिस? कहती है कि शाम को उसकी तबीयत खराब हो जाती है, तुरंत दुकान से चाकू खरीद कर लाता है। उसने पड़ोसी विनोद के घर में घुसकर दो मासूमों की हत्या कर दी। और थोड़ा संक्षेप में आपको बताते हैं पुलिस ने क्या कहा। पुलिस ने कहा दोस्तों कि दोपहर में दोनों भाई दुकान पर होते हैं। फिर क्या होता है, साजिद कहता है उसकी तबीयत खराब हो रही है। फिर इसी के बाद साजिद और जावेद घर चले जाते हैं। जावेद को लगता है साजिद ठीक है तो वो चिकन बनाकर खाने की बात करते हैं, लेकिन फिर साजिद कहता है कि उसका उल्टी जैसा मन कर रहा है और वो बाद में घर से बाहर चला जाता है। साजिद जब कुछ देर बाद लौटता है तो उसके हाथ में चाकू होता है। जब जावेद उससे पूछता है कि चाकू क्यों है हाथ में तो वो कुछ नहीं बताता। फिर अचानक ही वो पड़ोसी विनोद के घर में घुस जाता है। जावेद बाहर रहता है, वो अंदर घुस जाता है। साजिद घर के अंदर घुसकर दोनों मासूमों की चाकू से जान ले लेता है, चाकू से मारकर हत्या कर देता है। जावेद ने नीचे से ही देखा कि साजिद खून से लथपथ है। दोनों भाई लोगों के हाथ नहीं आए, भाग निकले। साजिद को लोगों ने जंगल की तरफ जाते देखा, पुलिस को खबर दे दी, पुलिस ने घेराबंदी की, साजिद ने फायरिंग कर दी और पुलिस के साथ मुठभेड़ हो गई और वो एनकाउंटर में मारा गया। अब ये तो था दोस्तों पुलिस का बयान, जिसे सुनकर किसी का भी माथा ना चकरा जाए। जब जावेद साथ था साजिद के, तो जंगल में साजिद जावेद अकेले अलग-अलग कैसे हो गए? चाकू था उसके हाथ में तो तमंचा कैसे चला दिया? अगर तमंचा था तो इससे पहले घटना के वक्त उसने तमंचे से उस पूरी घटना को अंजाम कैसे नहीं दिया? एसएसपी से इन सभी बातों पर सवाल जो है किए गए दोस्तों, लेकिन उन्होंने कहा कि सभी चीजों की जांच की जा रही है। सबसे जरूरी बात यहाँ देखिए कि जो परिवार वाले हैं, जो छोटे-छोटे बच्चों जिनके, जिनकी हत्या हो गई, उस परिवार का कहना है कि हमने खुद उस आरोपी को पुलिस के हवाले किया था। फिर पुलिस कह रही है कि वो साजिद भागता हुआ जंगल में चला गया और वहां पर फायरिंग कर दी उसने। फिर ये भी कहा गया है दादी द्वारा, उसकी बच्चों की दादी द्वारा ये भी कहा गया है कि कुल्हाड़ी से आ, हमला किया गया बच्चों के ऊपर, लेकिन उसके हाथ में तो चाकू था, तो कुल्हाड़ी से कैसे हमला किया गया? और अगर चाकू था तो तमंचा कहां से आया जिस तमंचे से उसने फायरिंग कर दी? ऐसे कई सवाल दोस्तों पुलिस से पूछे जा रहे हैं, लेकिन इन सभी सवालों का जवाब इस वक्त पुलिस के पास नहीं है। यही कारण है कि Badayu हत्याकांड में इस वक्त सस्पेंस बरकरार है। सब इंतजार कर रहे हैं कि पूरी की पूरी सच्चाई सामने आ जाए, तब निष्कर्ष पर आया जाए। लेकिन हमारे देश में कुछ तथाकथित लोग हैं दोस्तों जो अभी ही निष्कर्ष पर आ चुके हैं। वही संविधान है, वही कानून है, वही लोकतंत्र है, उनके मुताबिक सब कुछ वही है। किसी को इसमें पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो अपना डिसीजन ले चुके हैं और वो अपना जो काम है वो कर चुके हैं, वो अपने निष्कर्ष पर आ चुके हैं। निष्कर्ष वो ढोल पीट कर बता रहे हैं। क्या उनके निष्कर्ष से आप लोग सहमत हैं दोस्तों? हालांकि देखिए अभी सहमति और असहमति की बात नहीं आती क्योंकि पूरा सच बाहर आना अभी भी बाकी है। पूरा सच बाहर नहीं आया, हम बाहर बार बार, बार कह रहे हैं, क्योंकि अगर पुलिस के बयान पर सवाल उठ रहे हैं तो इसका मतलब दोस्तों अभी भी कुछ ना कुछ बाकी है, कुछ ना कुछ मिसिंग है। अभी भी ये पता लगना बाकी है कि आखिर वजह असली क्या थी। साजिद नाम के उस व्यक्ति ने इतना घिनौना कदम कैसे उठाया? दो मासूमों की जान क्यों ली? वजह क्या रही? अभी तक ये सामने नहीं आया है ठीक से। इसी का इंतज़ार कर रहे हैं दोस्तों। एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते जब तक किसी भी मामले पर पूरी तरीके से जानकारी सामने ना आ जाए और जिम्मेदार पत्रकार होने के नाते जब तक किसी भी मामले में पूरी जानकारी सामने ना आ जाए, तब तक निष्कर्ष पर आना सही नहीं है। आप इस पूरी खबर पर क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।
अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Times Mail को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें।